हेलो एवरीवन, मैं हूं हर्षिता, Innovative Fashion में आप सभी का स्वागत है। इमेज में आप देख सकते हैं आज हम डिज़ाइनर वन पीस बनाने वाले हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe भी करिएगा। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत है। तो मैंने फ्रंट में फ्रिल लगाया है और शोल्डर पे मैंने इस तरह से गैदरिंग की है। मैं हर बार कुछ नया ला लेके आती हूँ ताकि आप सब लोग कुछ अच्छा और नया डिज़ाइनर सीख सकें। तो अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ like share कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। तो इसका फुल लुक ये है, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो इसे छोटा या बड़ा आप अपने साइज़ के या अपने हाइट के हिसाब से इसे सिल सकते हैं। तो ये मेरा बैक पार्ट है, तो इस तरह से मैंने रेडी किया है। फैब्रिक की बात करूँ तो मैंने सॉटन फैब्रिक लिया है और वो भी तीन तीन मीटर का लिया है मैंने। तो सबसे पहले हम अपना फ्रंट पार्ट काटेंगे। तो फ्रंट पार्ट तो मैंने ऑलरेडी साइड में मैंने सब कट कर लिया है। मैंने इसे फोर फोल्ड में फोल्ड किया है, आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो हम योक पार्ट का cutting करेंगे। तो इसकी चौड़ाई हमने ग्यारह इंच ली है और लंबाई जो हमने पंद्रह इंच ली है। तो आप छोटा या बड़ा ले सकते हैं। अगर आप और डबल एक्सल हैं या ट्रिपल एक्सल हैं तो आप उस हिसाब से ले सकते हैं। तो मैंने नेक की चौड़ाई ली है तीन इंच पे और मैं लंबाई लूँगी छः इंच पे। आप बड़ा भी छोटा रख सकते हैं, पर मैं इसे वी शेप में ड्रॉ करूँगी क्योंकि राउंड शेप में तो उतना अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए मैं वी शेप में ड्रॉ करूँगी। तो आप एज इट इज़ आप जो चाहें, आपको जो नेक पसंद हो वो कर लीजिए। मैं साथ ही में फ्रंट और बैक का दोनों का गले का निशान लगा रही हूँ। तो ये मेरा तीन इंच पे मैंने बैक पार्ट के गले का निशान लगाया है। अब मैं शोल्डर लूँगी। शोल्डर तो मैंने साढ़े तीन इंच लिया है, आप चाहे चार इंच ले सकते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं मैं किस तरह से मार्किंग कर रही हूँ। तो सेम एज इट इज़ आपको भी करनी है। शोल्डर मैं हाफ इंच डाउन करूँगी और अगेन मैं आर्म होल के लिए मैं सात इंच पे निशान लगाऊँगी। हाफ इंच मैंने ऑलरेडी डाउन किया है तो मेरा साढ़े छः इंच पे कम्प्लीटली तैयार होगा। इस तरह से राउंड शेप में कर देंगे। तो मैं फ्रंट एंड बैक का दोनों का निशान लगा रही हूँ। तो जो मैंने थोड़ा सा अंदर हाफ इंच अंदर लिया है वो मेरा फ्रंट साइड का है और जो थोड़ा सा बाहर है वो मेरा बैक पार्ट का है। अब हम डॉट का निशान लगाएंगे। तो डॉट का निशान के लिए तो मैंने चार इंच की चौड़ाई ली है नीचे से, और आप शोल्डर से आप अपने बेस्ट के अकॉर्डिंग मेजरिंग कर सकते हैं। मैं यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच ले रही हूँ और जो मैं डॉट की निशान डाली हूँ मैं डेढ़ इंच का डाली हूँ। तो हम फिटिंग की साइज़ ले लेंगे। डॉट के आगे का जो हमारा साइज फिटिंग है वो साढ़े तीन इंच है। मैं टोटल साढ़े आठ इंच पे निशान लगाऊंगी और साढ़े नौ इंच में बेस्ट साइड का निशान लूँगी।
तो आप इस तरह से निशान लगा सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से कट कर लेंगे। तो आप इसे जब भी निशान लगाइएगा तो आप इसको इसे ध्यान से कट करिएगा, क्योंकि हम जो फ्रंट पार्ट का निशान लगाएँ उस पर हमें बिल्कुल भी नहीं कट करनी है। जो हमारा बैक पार्ट का निशान है उसी पे ही हमें कट करनी है। तो मैंने जो फिटिंग का निशान लगाया इस पर मैं छोटे छोटे टक्स लगा लूँगी ताकि मुझे एज इट इज़ पता चले कि मेरी फिटिंग का साइज़ कहाँ पे है। आप देख सकते हैं मैंने नेक बैक पार्ट का नेक भी कट कर लिया है और शोल्डर भी कट कर लिया है। फ्रंट पार्ट को कट करने, फ्रंट पार्ट के नेक को कट करने के लिए हम पार्ट को अलग करेंगे तो फिर हमारा फ्रंट पार्ट का गला कट पाएगा। आप देख सकते हैं मैंने सारे जगह पे टक्स का निशान लगा लिया है। अब हम पिन को रिमूव करेंगे और हमारा जो फ्रंट एंड बैक पार्ट का पार्ट है उसे हम अलग करेंगे। तो हमारा जो फोर फोल्ड में हम फोर फोर फोल्ड पे हम इस तरह से टक्स का निशान लगा लेंगे। हम अपने दोनों पार्ट को अलग करेंगे। तो बैक पार्ट का तो हम साइड में रखेंगे, जिस पार्ट पे हमने निशान लगाया है नेक का उसे हम फ्रंट पार्ट में बना लेंगे। तो सबसे पहले तो हम अपना नेक cutting करेंगे। हमारी नेक की cutting हो गई है। अब हम अपने जो हम फ्रिल लगाएंगे नेक पे, ब्रेस्ट एरिया पे, उसको हम बगैर करें तो आप शोल्डर का पूरा मेजर ले लीजिए और शोल्डर का आपका जो भी शोल्डर हो उसका हाफ इंच पे आपको निशान लगानी है। तो मैं यहाँ पे डेढ़ इंच पे लगा रही हूँ और नीचे से जो भी हो रहा है आपको देख सकते हो, नीचे से मैं तीन इंच पे निशान लगाऊंगी। तो इसे हम सीधा ड्रॉ कर देंगे इस तरह से। आप आपके पास स्केल हो तो स्केल से कर सकते हैं, नहीं है तो आप जिस तरह से मैं ड्रॉ कर रही हूँ उसी तरह से एज इट इज़ आप भी कर सकते हैं। इसे मैं डार्क कर लूँगी और दोनों साइड पे मैं इसे निशान लगा लूँगी। तो मैं इसे दोनों साइड पे निशान करने के लिए मैं इसे हाफ में फोल्ड करूँगी। इसे मैं थोड़ा सा थप थप कर दूँगी तो दोनों साइड से जो हमारा चौक का निशान है वो दोनों साइड पे आ जाएगा एज इट इज़. तो आप देख सकते हैं दोनों साइड पे आ गया है। तो मैं मेरा जो निशान है मैं इसे थोड़ा डार्क कर लूँगी। ये हमारा निशान लग के फ्रंट पार्ट रेडी हो गया है। हम इसे शोल्डर और टक्स सब और नेक सब कंप्लीट कर लेंगे। मैं वो सब बताना, बनाना नहीं बता रही हूँ क्योंकि एज इट इज़ मैंने हर एक वीडियो में बताया है, तो इसलिए मैं थोड़ा स्किप कर रही हूँ। अब हम गैदरिंग के लिए फ्रिल लेंगे। तो फ्रिल को मैंने फोर पार्ट में फोल्ड किया है। तो मैंने जो चौड़ाई लिया है वो चार इंच पे है और लंबाई जो है हमारी तेईस इंच पे है। मैंने फोर फोल्ड में तेईस इंच का लंबाई लिया है।
मैं इसे दोनों साइड से पीको कर सकते हो, आप इंटरलॉक कर सकते हो और आप गैदरिंग देख लो, आप चाहो तो छोटे छोटे चुन्नटे कर सकते हो, नहीं तो आप पाँच नंबर की सिलाई करके और आप थ्रेड को खींच के गैदरिंग कर सकते हो। अब हम अपने स्लीव्स पार्ट को कट करेंगे। तो स्लीव्स के लिए अगेन मैंने फोर फोल्ड में फोल्ड कर लिया है। तो स्लीव्स की लंबाई के लिए हमने बारह इंच पे लिया है और जो चौड़ाई हमारी है वो है चौदह इंच पे। नीचे से हम पहले सेवन इंच पे मार्क, आठ इंच पे मार्क करेंगे। तो हमारा जो भी आर्म होल की साइज़ है उस पर हम आठ इंच पे ड्रॉ करेंगे। आठ इंच का हाफ हम चार इंच पे ड्रॉ करेंगे और नीचे से हम दो इंच पे ड्रॉ करेंगे। आप देख सकते हैं। तो इस तरह से अब हम इसे फिर वापस अगेन हम फोर, चार इंच पे ड्रॉ करेंगे। तो चार इंच पे ड्रॉ करने के बाद आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने सर्कल बनाया है। तो एज इट इज़ सेम आपको सर्कल बनानी है नेक के लिए। और जो ऊपर का पार्ट हमारा बच रहा है उसको हम गैदरिंग के लिए डाल देंगे। तो फ्रंट एंड बैक दोनों पार्ट के लिए मैंने निशान लगा दिया है। अब इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे और जो नीचे से भी हम गैदरिंग करेंगे। अब हम शोल्डर की cutting कर लेंगे। तो जहाँ पे हमें गैदरिंग करनी है वहाँ पे हम छोटे-छोटे टक्स लगा लेंगे ताकि हमें याद रहे कि हमें कहाँ से कितना गैदरिंग करना है। अब इस तरह से हम इसे अच्छे से कट कर लेंगे। गैदरिंग करने के लिए भी आप चाहो तो सिलाई करके कर सकते हो और छोटे छोटे चुन्नट कर सकते हो, पर ज़्यादा बेस्ट होगा कि आप सिलाई करके उसके चुन्नट को। अब मेरा जो फ्रंट पार्ट का आर्म होल है उसे भी हम थोड़ा डीप में कट कर लेंगे। तो अगर आपका कपड़ा सेम टू सेम हो, इक्वल हो फ्रंट एंड बैक, तो आप कट करिएगा, नहीं तो front and right and left side देख के ही आप कट करिएगा, नहीं तो अदरवाइज़ खरा गलत कट जाएगा। तो आप देख सकते हैं मुझे किस तरह से गैदरिंग करनी है। सेम स्लीव्स इस तरह से रेडी होगा। अब अपने नीचे का पार्ट कट करेंगे, जो हमारी फ्रिल जो नीचे की बनेगी गाउन उसको हम कट करेंगे। तो अगेन मैंने इसे भी फोर फोल्ड में कट कर लिया है। लंबाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो मैंने चौड़ाई लिया है अगेन तेईस इंच पे चौड़ाई लिया है, मैंने फोर फोल्ड में तेईस इंच का चौड़ाई लिया है। अब जो हमारा योक पार्ट है वो पंद्रह इंच का है, तो पंद्रह इंच हम छोड़ने के बाद इसकी लंबाई मेजर करेंगे।
मैंने अपनी ड्रेस की लंबाई टोटल 15 इंच पे ली है। आप चाहें तो उससे ज़्यादा भी ले सकते हैं, आपका जो भी लंबाई हो आप उस हिसाब से ले सकते हैं। तो एज चीज़ हम अपने कमर का मेज़र करेंगे। कमर पे हमें गैदरिंग करनी है, तो आप चाहो तो सीधा एज इट इज़ सिल सकते हो, पर मैं ज़्यादा बेटर कहूँ कहूँगी कि आप थोड़ा आपका जो कमर साइड है आप उसे थोड़ा सा डीप में कट करिए। तो आप देख सकते हैं मैं साइड से जो हमारा फोर फोल्डेड ओपन साइड है उस साइड से मैं निशान लगा के तीन इंच पे कट कर रही हूँ।
तो एज इट इज़ आप देख सकते हो, अब नीचे तक आपको निशान लगानी है ताकि आपके बॉडी का शेप काफ़ी खूबसूरत दिखे। तो मैं आधा इंच छोड़ के मैं इसे कट करूँगी, क्योंकि इस जो मैं, मेरा फैब्रिक है उसमें से काफ़ी ज़्यादा थ्रेड निकलते हैं तो इसलिए मैं आधा इंच और एक्स्ट्रा लेके कट करूँगी। तो नीचे से जो हमारा जॉइंट पार्ट है उसे भी हम अलग कर लेंगे। अब आपको इस पर देख सकते हो आप, जो हमारा फ्रंट फ्रंट का जो सेंटर पार्ट है उस पर हम निशान लगाएँगे। तो हमारा जो फ्रंट एंड बैक है हम दोनों पार्ट को ही सेम गैदरिंग करेंगे। आप चाहें तो इस तरह से चुन्नटें कर सकते हैं, या फिर आप थ्रेड को भी बड़े पाँच नंबर की सिलाई करके आप चुन, थ्रेड से भी उस तरह से चुन्नटें कर सकते हैं। तो मेरा जो फ्रंट पार्ट का योक पार्ट है वो रेडी हो गया। आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से गैदरिंग किया है। मैंने टक्स का निशान और नेक भी बना लिया है, शोल्डर और एक साइड से हमारा फ्रिल बाकी है। तो मैं आपको जो हमने सिलाई की है फ्रिल की उसे मैं लगाना आपको बताऊंगी कि आपको किस तरह से उसे सेट करना है। मैंने आधा इंच छोड़ के पाँच नंबर की सिलाई से सिलाई कर लिया है, टाके लगा लिए हैं। तो आप देख सकते हैं मैं दो थ्रेड होते हैं तो एक थ्रेड पकड़ के हमें गैदरिंग करना है। तो आप दोनों साइड से ही गैदरिंग करिए, क्योंकि एक साइड से करेंगे तो काफ़ी डर रहेगा कि कहीं थ्रेड जो है वो टूट ना जाए। तो आप धीरे धीरे आपको इस तरह से पकड़ के गैदरिंग करना है। आप अपने जो भी आपका योक पार्ट है उसके हिसाब से आप सेट कर लीजिए इसके चुन्नटे जो भी हों, पर ये ज़्यादा खूबसूरत लगता है। आप अब छोटे छोटे प्लेट्स अगर आप हाथ से उस तरह से बनाएंगे तो वो ज़्यादा खूबसूरत नहीं लगता है। ये सिलाई वाले काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। आप देख सकते हो कितने खूबसूरत चुन्नटें बन रही हैं। अब इसे अच्छे से हमने सेट कर लिया है चुन्नट को। अब हम इसे फ्रंट पार्ट का जो हमारा योक पार्ट है उस पर हम इसे सेट करेंगे। हमने जो निशान लगाई है निशान पे ही हमें सेम टू सेम इस तरह से अटैच करना है। जो हमने आधे इंच पे सिलाई डाली है वहीं से सेम हमें चौक पे ही अटैच करके सिलाई करनी है। आप देख सकते हैं इस तरह से जैसे हमने ये सिला है उसी तरह से एज it is सिल लेना है। अब हम नीचे का जो हमारा योक पार्ट का फ्रिल है उसको हम सेट करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने बड़े बड़े चुन्नटे कर लिए हैं और इस तरह से मैंने इसे सेट कर रही हूँ। अब इसे सेट करके हम इस पर सिलाई डाल देंगे। सिलाई करने के बाद ही हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब अपना आर्मोल सेट करेंगे। तो आर्मोल का तो मैंने हाफ इंच की ऑलरेडी पहले से ही cutting कर ली है। तो हमारा जो सोल्ड स्लीव्स है उसको हम किस तरह से गैदरिंग करेंगे ये मैं बत, आप देख सकते हैं। अगेन मैंने इसमें भी पाँच नंबर की सिलाई करके मैंने इस तरह से गैदरिंग किया है थ्रेड को खींच के।
आपकी जो भी शोल्डर के फिटिंग हो, आप उस हिसाब से चुन गैदरिंग करिएगा। मैंने, आप देख सकते हो मैंने कर लिया। मैंने अगेन एक पट्टी कट की है। पट्टी की जो लंबाई है वो आप अपने स्लीव्स के हिसाब से रख सकते हैं और जो चौड़ाई है मेरी वो मैंने दो इंच पे ली है तो टोटल ये एक इंच पे रेडी हो जाएगा। और ऊपर भी मैंने ऐसे पाँच नंबर की सिलाई करके चुन्नटें बना ली है तो इस तरह से सेम आपको दोनों स्लीव्स में चुन्नटें बनानी है। दूसरी स्लीव्स मैंने ऑलरेडी तैयार कर ली है तो आप देख सकते हैं किस तरह से ये दिखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। अब हम अपने योक पार्ट पे अपना स्लीव्स अटैच करेंगे। तो मैंने जो हमारा फ्रंट पार्ट का जो डीप हमने कट किया है, उस पर हमने निशान लगा लिया है कि ताकि हमें ऑलरेडी पता चले कि कौन हमारा फ्रंट है और कौन बैक है। तो इस तरह से आप अटैच करके बना लीजिए। आप देख सकते हैं हमारा पूरी तरह से ड्रेस कंप्लीट हो गया है और बनने के बाद किस तरह से दिख रहा है ये। बहुत ही खूबसूरत और डिज़ाइनर लुक आता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा। और भी अच्छे अच्छे नए डिज़ाइनर वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.